चीन द्वारा अपने सैन्य बजट को 7.2 प्रतिशत बढ़ाकर 225 बिलियन अमेरिकी डॉलर किए जाने के मद्देनजर क्वाड देशों की रणनीति भी बन रही है। क्वाड भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान इन चार देशों का समूह है, जिसे चीन अपने खिलाफ मानता है। चीन के बढ़ते सैन्य खर्च और अर्थव्यवस्था के आकार को देखते हुए क्वाड मेंबर्स अपने रक्षा और आर्थिक सहयोग को गहरा करने के लिए बाध्य हैं। ग्लोबल एक्सपर्ट्स का कहना है कि क्वाड मेंबर्स को चीनी चालों से निपटने के लिए हर हाल में साथ होना होगा। हिंद प्रशांत क्षेत्र में चीन की बढ़ती गतिविधियां इसकी प्रमुख वजह बन जाती हैं, जहां चीन छोटे छोटे देशों पर दादागिरी जमा रहा है। रूस यूक्रेन की जंग में चीन का रूस को समर्थन भी भारत के लिए चिंतित कर देने वाली बात है, क्योंकि चीन और रूस अपनी दोस्ती को नो लिमिट अलाय बता चुके हैं। यदि रूस चीन के पाले में जाता है तो इसका भारत को बड़ा नुकसान होगा। चीन क्वाड यानी भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान के शक्तिशाली मंच से खौफ खाया हुआ है। आने वाले समय में जबकि ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीस आठ माइनस ग्यारह मार्च को भारत के दौरे पर हैं, तो जापान के प्रधानमंत्री फुमियो किशिदा भी नई दिल्ली आ रहे हैं। ये दोनों देश भारत के बहुत करीबी भागीदार हैं। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे को ही क्वाड के नए सह संस्थापक के रूप में देखा जाता है। भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान वो देश भी हैं जिनके साथ अमेरिका का किसी भी विषय पर सूचनाओं के आदान प्रदान का समझौता है। कहीं न कहीं इन चारों देशों के प्रतिनिधियों की चर्चा का केंद्र चीन ही रहा है। ऐसे में चीन में शी जिनपिंग की अगुवाई वाली सरकार ने अपने सैन्य बजट को बढ़ाकर 225 अमेरिकी बिलियन डॉलर कर दिया है, जो भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान के संयुक्त बजट से भी अधिक है। स्ट्रेटेजी एक्सपर्ट्स कहते हैं कि वास्तव में चीनी सैन्य बजट जारी आंकड़ों से अधिक है। उसके बढ़ते सैन्य औद्योगिक खर्च की गिनती सैन्य खर्च से अलग होगी और यह आंकड़ा भी अरबों अमेरिकी डॉलर में है। बढ़े हुए खर्च का रणनीतिक इरादा चीन को तीन प्रमुख खतरों के खिलाफ तैयार करना है: ताइवान मुद्दा, सिनकियांग या झिंजियांग और तिब्बत। चीन जिन देशों को विरोधी मानता है उनकी भी तस्वीर स्पष्ट हो जाती है, क्योंकि सेनकाकू द्वीप समूह या पड़ोसी ताइवान पर किसी भी सैन्य आपातकाल का जापान पर गंभीर प्रभाव पड़ेगा और तिब्बत व झिंजियांग में सैन्य समीकरण का सीधे भारत पर दबाव रहेगा। चीन की सेना प्ला एक विस्तारवादी मोड में है, जिसने भारतीय सीमा पर अतिक्रमण की कोशिश की है और इसी समय में ऑस्ट्रेलिया के साथ भी चीन की व्यापार मामलों में नोकझोंक हुई है। शी जिनपिंग सुदूर प्रशांत क्षेत्र में रूस के साथ सैन्य सहयोग को बढ़ावा दे रहे हैं और इन दोनों देशों ने एयू के यूएस गठबंधन पर सवाल उठाए हैं। एयू के यूएस गठबंधन कैनबरा को परमाणु संचालित पारंपरिक रूप से सशस्त्र पनडुब्बियों को अपने प्रभाव क्षेत्र में गश्त करने के लिए प्रदान करके ऑस्ट्रेलिया की समुद्री क्षमता को मजबूत करेगा। एयू के यूएस में अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया शामिल हैं। भारतीय रणनीति विशेषज्ञ मानते हैं कि भले ही चीन के साथ किलोमीटर की वास्तविक नियंत्रण रेखा पर स्थिति अभी स्थिर है। लेकिन मई 2020 में पूर्वी लद्दाख में बीजिंग द्वारा जमीनी स्थिति को एक तरफा बदलने की कोशिश के बाद से सीमा से पीएलए बलों की कोई कमी नहीं हुई है। जहां भारतीय विपक्षी दल मोदी सरकार को चीनी दुस्साहस का जवाब देने के लिए उकसाने की कोशिश कर रहे हैं, वहीं भारतीय सेना सबसे भीषण परिस्थिति के लिए भी अपनी योजनाओं के साथ तैयारी कर रही है। भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान के बीच इंडो पैसिफिक चीनी नौसेना के विस्तार के साथ मुख्य एजेंडा में से एक है और इसकी मध्यम दूरी की पारंपरिक और परमाणु मिसाइल शस्त्रागार एक मुख्य चिंता का विषय है। वर्षों से चीनी रणनीतिक निगरानी जहाज लगातार हिंद महासागर के तल और लोमबोक और ओम्बी वेटर के दक्षिण चीन सागर में प्रवेश मार्गों की मैपिंग कर रहे हैं, क्योंकि परमाणु या पारंपरिक पनडुब्बियों को दक्षिण चीन सागर से सुंडा या मलक्का जलडमरू मध्य के माध्यम से हिंद महासागर में पार करना पड़ता है। लोमबोक और ओम्बी विटार चैनल ऑस्ट्रेलिया के करीब सतह की आवश्यकता के बिना पनडुब्बियों को संभालने के लिए काफी गहरे हैं। भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान के बीच एक रसद समझौता है और वे मालाबार नौसैनिक अभ्यास का हिस्सा है। हालांकि कई जानकारों का कहना है कि भारत और जापान के बीच सैन्य सहयोग तभी गहरा होगा जब टोक्यो अपने शांतिवादी सिद्धांत को त्याग देगा और लिथियम आयन तकनीक जैसी उन्नत सैन्य तकनीक साझा करने का फैसला करेगा। तीनों देशों की भौगोलिक स्थिति को देखते हुए घनिष्ठ रक्षा सहयोग आपसी सुरक्षा को बढ़ावा देगा और यह सहयोग हिंद प्रशांत क्षेत्र में विस्तारवादी ताकतों के लिए एक निवारक के रूप में कार्य करेगा।